दोस्तों, बिहार सरकार द्वारा काफ़ी शानदार योजना चलाई जाती है bihar udyami yojana। Bihar udyami yojana एक ऐसी योजना है जिसके तहत किसी भी कैटेगरी से अगर आप आते हैं, चाहे जनरल, बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी, पुरुष महिला दोनों की हम बात कर रहे हैं, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करेंगे तो इससे बेनिफिट आपको क्या मिलेगा, तो समझिए इसके तहत आपको सरकार 10 लाख रुपए देती है, जिससे आप किसी भी प्रकार की बिजनेस कर सकते हैं, कोई उद्योग आप लगा सकते हैं। और फिर वो जो 10 लाख रुपए आपको मिलेगी उसमें सरकार 5 लाख रुपए आपको छोड़ देती है, 5 लाख रुपए ही आपको चुकानी होती है। तो ये योजना काफ़ी एक बड़ी योजना है बिहार के लिए, तो समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आपके मन में जितने सारे डाउट चल रहे हैं उन तमाम प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में मिलेगा। पहले समझ लीजिए कि क्या-क्या इस वीडियो में हम कवर करेंगे। समझेंगे udyami yojana जो है, ये योजना क्या है, इस योजना के तहत आवेदन कौन कर सकता है, साथ ही साथ आवेदन प्रक्रिया कब से शुरू होगी, मतलब ऑनलाइन आप कब से कर सकते हैं। उसके अलावा इस योजना के तहत आपको क्या लाभ दिए जाएंगे, उसके अलावा हम समझेंगे कि इस योजना के तहत जो राशि मिलेगी वो अधिकतम राशि कितनी है। उसके अलावा हम समझेंगे कि इस योजना के जो तहत मिलती है राशि, जैसे हमने बात किया कि 10 लाख मिलता है, 5 लाख आपको छूट होता है, तो 5 लाख रुपए जो आपको चुकाना होगा वो पैसा कैसे चुकाना होगा, इसके लिए आपकी ब्याज दर क्या होगी, इसके बारे में भी आपके मन में डाउट होंगे। इस योजना के तहत अगर आप आवेदन करेंगे तो आपकी उम्र सीमा क्या होनी चाहिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ इस योजना के तहत अगर आप आवेदन करते हैं, आपको राशि मिलती है, तो किस प्रकार की आप उद्योग लगा सकते हैं उसकी भी सूची आ चुकी है, जिसको आपको समझना बेहद ज़रूरी है। और सबसे महत्वपूर्ण जो सवाल होते हैं कि इस योजना के लिए आवेदन करने के लिए हमारे पास आवश्यक दस्तावेज क्या होने चाहिए, जिसके बारे में भी हम बात करेंगे। उसके अलावा हम समझेंगे कि इसका चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा और अगर आपका चयन होता है तो पैसा किस प्रकार आपको मिलता है, उन तमाम जानकारी को हम आपको लाइव प्रैक्टिकली आपको बताएंगे और सारी डिटेल आपको डिटेल में बताएंगे, जिससे आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन ना हो और इस योजना का लाभ बड़े ही आसानी से आप ले पाएंगे। इसके लिए चलते हैं अपने स्क्रीन पर और पूरी जानकारी एक एक प्रश्न का जो जवाब है आपको हम देते हैं।
संदीप पौंड्रिक सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे एक ट्वीट किया गया है संदीप पौंड्रिक के तरफ से, जो कि बिहार के उद्योग मंत्री है। उनके द्वारा ये ट्वीट करके जानकारी दिया गया है कि mukhyamantri udyami yojana 2023-24 के लिए जो नए आवेदन है वो 15 सितंबर 2023 से शुरू की जाएगी, 30 सितंबर 2023 तक लिया जाएगा। कैटेगरी साथ ही साथ लाभार्थियों की संख्या, न्यूनतम योग्यता, प्राथमिकता, ये सब जानकारी 1 दिसंबर 2023 को दी जाएगी। लेकिन इन, इसकी पूरी जानकारी जब आप mukhyamantri udyami yojana के Website पर आएंगे तो वहां पर उपलब्ध करा दी गई है। आइए पूरी जानकारी अब आपको बताते हैं। सबसे पहला आपका डाउट क्लियर करते हैं, mukhyamantri udyami yojana ये है क्या। देखिए, mukhyamantri udyami yojana खासकर बिहार सरकार बिहार के युवाओं के लिए, बिहार के नागरिकों के लिए जो बेरोजगार है वो कुछ उद्योग लगाना चाहते हैं और अपने जैसे अन्य लोगों को भी रोजगार देना चाहते हैं, वैसे युवाओं को यहाँ पर मौका देती है। उनके पास अगर पैसा नहीं है तो सरकार पैसा देती है कि आप उद्योग लगाइए अपने राज्य में, जिसके तहत सरकार बिना किसी गारंटेड के आपको 10 लाख रुपए उपलब्ध कराती है, जिससे आप उद्योग लगा सके। और उस 10 लाख में से आपको 5 लाख रुपए सरकार माफ कर देती है, 5 लाख रुपए ही आपको चुकानी होती है। तो ये आपने समझा udyami yojana क्या है इसके बारे में। अब यहाँ पर समझिए इस योजना के लिए आवेदन कौन कर सकता है। तो इस योजना के लिए आवेदन करने के लिए अगर मान लीजिए आप जनरल से आते हैं, या आप मान लीजिए ओबीसी से आते हैं, या मान लीजिए आप एससी से है, एसटी से है, फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखेंगे, जब आप bihar udyami yojana के Website पर आएंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा और महिला, और साथ ही साथ ब्रैकेट में देखेंगे युवा udyami yojana, मतलब युवा के तहत जो बीसी, ईबीसी, जनरल वाले जो पुरुष होते हैं वो इसके तहत आ जाएंगे, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो सीधा समझिए आप किसी भी कैटेगरी से आते हैं आप आवेदन कर सकते हैं, पुरुष है महिला है आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कब से शुरू होगी तो हमने बताया आवेदन प्रक्रिया आपकी जो है स्टार्ट हो रही है वो कब से, 15 सितंबर से स्टार्ट होगी और 30 सितंबर तक आपको चलेगी, 15 दिनों का ही मौका मिलेगा। इस योजना के तहत लाभ क्या मिलता है तो देखिए इस योजना के तहत आपको 10 लाख रुपए की जो राशि है आपको मिलती है अगर आप इसमें शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो। और 10 लाख में आपको 5 लाख रुपया सरकार माफ करती है और 5 लाख रुपए आपको चुकानी होती है। ये ऐसा नहीं है कि सबको 10 लाख रुपया मिलेगा ही मिलेगा, ये अधिकतम राशि यहाँ पर नीचे हमने लिखा है कि अधिकतम राशि कितना मिलती है, तो अधिकतम राशि 10,000 है। और अगर मान लीजिए आप जो उद्योग लगाना चाहते हैं उस उद्योग लगने की कीमत जो है अगर मान लीजिए 8 लाख ही है तो 8 लाख ही मिलेगा, तो उसमें 4 लाख माफ होगी, 4 लाख ही सरकार को चुकानी होगी। ये समझिए, मतलब ये डिसाइड करेगा आपकी जो प्रोजेक्ट होगी, मतलब आपकी जो उद्योग लगाने की जो प्रोजेक्ट आप बनाएंगे उस पर डिपेंड करता है कि ये आपको कितना रुपया दिलवाएगी। उसके अलावा समझिए कि मिलने वाली जो राशि है उसे चुकाना कैसे है उसके बारे में समझिए। तो देखिए जो वो राशि आपको मिलेगी, अगर मान लीजिए आपको 10 लाख मिलता है तो 5 लाख चुकाना है, 5 लाख माफ होगी, तो ये 5 लाख जो शेष राशि होगी वो 84 किस्त उसकी बनेगी, जो कि 7 साल का आपको मौका मिलेगा। 7 साल में 84 किस्तों में ये पैसा आप चुका सकते हैं। अब आपके मन में कंफ्यूजन होंगे कि क्या ये जो शेष 5 लाख रुपए होगी इस पर ब्याज भी हमें लगेगा, तो बिल्कुल देखिए इस पर ब्याज जो है 1% आपको देना पड़ेगा।
यही अगर आप महिला के नाम से आवेदन करते हैं तो ये ब्याज जो है नहीं लगेगा, उस पाँच लाख पर भी आपको सात साल में आप चुका सकते हैं बिना किसी ब्याज दर के। अब इसके लिए उम्र सीमा क्या है, तो देखिए इसके लिए उम्र सीमा न्यूनतम आपकी जो है 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम की बात करें तो 50 वर्ष अगर आपकी उम्र है तो आप इस योजना का लाभ आप ले सकते हैं। किस प्रकार का आप उद्योग लगा सकते हैं, इसका राशि लेकर उसकी जानकारी समझना बेहद जरूरी है। तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, मोबाइल में गूगल ओपन करना है, टाइप करना है online update STM, first website मिलेगा जिस पर क्लिक करना है और नीचे सरकारी योजना में देखेंगे bihar udyami yojana 2023 का लिंक मिलेगा जिस पर क्लिक करेंगे, जहां पर पूरी जानकारी आपको बताई गई है इस योजना के लेकर। इससे आप एक बार पढ़ सकते हैं जिससे आपकी सारी डाउट कंफ्यूजन दूर होगी। यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में हमने डायरेक्ट एक लिंक उपलब्ध कराया प्रोजेक्ट लिस्ट का, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इतने सारे प्रोजेक्ट का नाम है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, सौ चुन सकते हैं जिससे आपकी प्रोजेक्ट अधिक से अधिक दिखेगी। जैसे इनमें से अगर मान लीजिए आप जिस भी प्रकार के उद्योग लगाना चाहते हैं, जैसे अगर मान लीजिए आप आइसक्रीम उत्पाद करना चाहते हैं या आटा सत्तू बेसन उत्पाद करना चाहते हैं, ऑटो गैरेज खोलना चाहते हैं, इसके अलावा कंप्यूटर हार्डवेयर असेंबली का जो काम है वो करना चाहते हैं, कूलर निर्माण का कार्य करना चाहते हैं, चमड़ा का बैग बेल्ट या और जो वैलेट होता है इस प्रकार का निर्माण का काम करना चाहते हैं, तेल मिल का काम करना चाहते हैं, दाल मिल का काम करना चाहते हैं, नोटबुक या कॉपी ये सब जो भी होता है, फाइल ये सब बनाने का काम करना चाहते हैं, पशु उपहार उत्पाद करने का काम करना चाहते हैं। तो इसमें कई सारे आप देखेंगे प्रोजेक्ट का नाम दिए गए हैं। इनमें से आपको डिसाइड करना होगा कि आप किस प्रकार का कार्य करना चाहते हैं, उसी कार्य के अनुसार ही आपको राशि तय की जाएगी। जैसा अगर तेल का अगर मान लीजिए आपको मिल खोलना है तो इसका लागत अगर मान लीजिए आपको 10 लाख होगा तो सरकार 10 लाख रुपए आपको देगी। यही तेल का मिल अगर मान लीजिए आपका 5 लाख में ही खुल जाता है तो सरकार आपको 5 लाख ही रुपया देगी। मतलब ये क्लियर आप समझ जाइए, जिस प्रकार का आपकी लागत होगी उसी अनुसार सरकार आपको पैसा देगी। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि किस प्रकार का जो है आप उद्योग लगा सकते हैं, उसकी सूची आप जाकर एक बार देख लीजिएगा। उसमें जो सूची आपको मिलेगी, जो उद्योग का नाम मिलेगा, उसी प्रकार का उद्योग आप लगा सकते हैं। इसके लिए आवश्यक दस्तावेज क्या है उसकी जानकारी समझना बेहद ज़रूरी है। तो इसके लिए इसी Website पे जब आप आएंगे, नीचे ऑफिशियल Website का हमने लिंक उपलब्ध कराया है जिस पर क्लिक करेंगे आप उद्योग विभाग बिहार सरकार के ऑफिशियल Website पर आप आ जाएंगे। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे दस्तावेज से जुड़ी कुछ जानकारी दी गई है। काफ़ी सारे लोगों के मन में ये कन्फ्यूजन होते हैं कि क्या इसमें सेविंग अकाउंट चलेगा या नहीं चलेगा, कि हमारे पास करेंट अकाउंट होने चाहिए, जीएसटी होने चाहिए, ये सब काफ़ी ज़्यादा ही मन में कन्फ्यूजन होते हैं। तो उसका कन्फ्यूजन इस बार पहले ही क्लियर कर दिया गया है। यदि कोई आवेदक है जो प्रोप्राइटरशिप के मामले में वह आवेदन करना चाहते हैं तो वह खाता जो होगा या तो सेविंग होगा या तो उस व्यक्ति के नाम से हो, या जो फॉर्म वो खोलना चाहते हैं, जो उद्योग लगाना चाहते हैं, उद्योग के नाम से भी अगर उनका सेविंग अकाउंट है फिर भी ये मान्य होगा, जो कि क्लियर आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन बाद में क्या होगा कि अभी आप आवेदन तो कर देंगे, परंतु आवेदन के जो ऋण एवं अनुदान की स्वीकृति के उपरांत आवेदक द्वारा अपने व्यक्तिगत चालू खाते को फॉर्म के नाम से परिवर्तित करवाकर पोर्टल पर अपडेट कर देंगे। मतलब अभी आप सेविंग अकाउंट से आवेदन कर लीजिए, अगर आप इसमें शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हैं तो आपको करेंट अकाउंट यानी चालू अकाउंट जो है या तो अपने नाम से या जो फॉर्म आप खोलेंगे उस फॉर्म के नाम से इसे परिवर्तित करवा लेंगे। ये बहुत ही सिंपल है, ये हो जाएगा। तो अभी आपको ज़्यादा चिंतित नहीं होना है करेंट अकाउंट को लेकर। अभी आपके पास सेविंग अकाउंट है फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर देखिए, इस योजना अंतर्गत लाभार्थियों की योग्यता निम्नवत होनी चाहिए। जैसे जो लाभार्थी होगी वो बिहार के निवासी होनी चाहिए, बिहार के बाहर वाले जो कैंडिडेट होंगे वो आवेदन नहीं कर सकते हैं। आवेदक जो होंगे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा वर्ग, महिला, युवा के अंतर्गत होंगे, जिसके तहत युवा में जो बची हुई इसमें कैटेगरी है वो शामिल हो जाते हैं। जो आपकी योग्यता होगी कम से कम बारहवीं होनी चाहिए, या कोई कैंडिडेट दसवीं के बाद आईटीआई किए हैं फिर भी वो मान्य हैं, पॉलिटेक्निक किए हैं, डिप्लोमा किए हैं, इसके समकक्ष अगर आपने किया है फिर भी ये मान्य होगा। आवेदक की जो उम्र होगी 18 से 50 वर्ष के बीच होगा, इसकी जानकारी दी गई है। उसके बाद वही अकाउंट के बारे में बताया गया कि अगर आप अभी सेविंग अकाउंट देते हैं तो बाद में आपको करेंट अकाउंट लगाना होगा, इसका आपको ध्यान रखना है। तो अभी आप फिलहाल सेविंग अकाउंट से भी काम चला सकते हैं। अगर प्रोप्राइटरशिप फॉर्म उद्योग द्वारा जो भी कैंडिडेट आवेदन करते हैं तो उस स्थिति में आप निजी पैन कार्ड भी यहाँ पर लगा सकते हैं। प्रस्तावित फॉर्म के नाम से चालू खाता करेंट अकाउंट के बारे में बोला गया है। अगर आपके पास फॉर्म के नाम से अगर करेंट अकाउंट है तो आप दे दीजिए, नहीं है तो अभी फिलहाल आप सेविंग दे दीजिए। जब आप शॉर्ट लिस्टेड होंगे फिर इससे आप अपडेट कर सकते हैं, पोर्टल पर आपको ऑप्शन दिया जाएगा। अब इसके तहत यहाँ पर बताया गया कि जब आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो कुछ दस्तावेज है जिससे आपको अपलोड करने होंगे, जिससे आपको अभी से ही बनाना होगा। सबसे पहले आपकी निवास प्रमाण पत्र होगी, मैट्रिक कक्षा का जो प्रमाण पत्र है जिसमें आपकी जन्म तिथि सत्यापित के लिए मांगा जाता है, इसको देना होगा। इंटरमीडिएट की जो योग्यता प्रमाण पत्र है उसको देना है। जाति प्रमाण पत्र देना है। महिला अगर आवेदन करती है तो पिता के नाम से होनी चाहिए। संगठन प्रमाण पत्र मतलब जो उद्योग आप लगाते हैं, संगठन प्रमाण पत्र के रूप में एमएसएमई का एक पंजीकरण होता है जिससे भी आप करवा सकते हैं और उससे भी लगा सकते हैं। कमेंट करेंगे, जो डॉक्यूमेंट आपको बनाने में परेशानी होती है आप कमेंट जरूर कर दीजिए।
जिससे आने वाली अगली वीडियो में उस डॉक्यूमेंट को कैसे बनाना है उस पर हम डिटेल वीडियो उपलब्ध करा देंगे। आधार कार्ड होनी चाहिए, आपकी पैन कार्ड होनी चाहिए, फोटो आपकी तुरंत की होनी चाहिए, दो एक सौ बीस के बी में होनी चाहिए, आपके सिग्नेचर होनी चाहिए, बैंक का स्टेटमेंट होनी चाहिए जिसमें आपने अकाउंट कब खुला है और तिथि जरूर होनी चाहिए, आपके पास रद्द चेक होना चाहिए यानी कैंसिल चेक होनी चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट है जो आपको अभी से पूर्ति करनी होगी। अब अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं। यहाँ पर चयन प्रक्रिया को लेकर बड़ा डाउट है। देखिए, इसमें चयन प्रक्रिया ऐसे होता है कि मान लीजिए इसमें अगर 10 लाख आवेदन आता है या मान लीजिए 5 लाख आवेदन आता है या 1 लाख ही आवेदन आता है, तो सरकार अब क्या करती है कि इसमें लॉटरी सिस्टम चलाती है। मतलब जितने भी आवेदक आवेदन करेंगे कंप्यूटर से लकी ड्रॉ किया जाता है। इसमें जिनका भी नाम आता है, जिस जिले के लिए एक सूची आ जाती है कि किस जिले के लिए कितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड करना है, हर जिले के लिए ये लकी ड्रॉ आता है और उसी अनुसार मेरिट तैयार किया जाता है। जिनका नाम जिस अनुसार आता है उनका नाम उस सूची में शामिल किया जाता है। तो लकी ड्रॉ के माध्यम से आपकी चयन प्रक्रिया होगी, इसमें कोई भी आपकी योग्यता नहीं देखी जाती है। पैसा कब मिलता है तो देखिए, जब आपकी चयन प्रक्रिया हो जाती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा क्लियर हो जाता है, तब आपको पैसा दिया जाता है। पैसा आपको 3 किस्त में, आपको 3 इंस्टॉलमेंट में मिलता है। वो अलग-अलग करके जैसे जैसे आप उद्योग लगाएंगे आपका वेरिफिकेशन होगा, प्रोजेक्ट देखा जाएगा, फिर आपको राशि उसी अनुसार मिलता है। तो इतने सारे जो डाउट थे हमने आपको क्लियर किया bihar udyami yojana को लेकर। इससे जुड़ी पूरी जानकारी वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आकर पूरी जानकारी को आप पढ़ सकते हैं। और जैसे ही इसका अप्लाई का प्रोसेस स्टार्ट होगा यहीं से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसका भी लिंक हमने उपलब्ध करा दिया है।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपका जितने भी डाउट है आपके मन में चल रहे थे उन तमाम डाउट की जो कन्फ्यूजन है उसको हमने दूर किया है। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी आपके मन में किसी भी प्रकार के डाउट और बच चुका है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आने वाली अगली वीडियो जब भी बनेगी तो आपके डाउट के रिगार्डिंग होगा। जब भी इसका लिंक एक्टिव होता है हम आपको डिटेल वीडियो उपलब्ध करा देंगे कि कैसे इसके लिए आपको फॉर्म भरना है, ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की समस्या या मिस्टेक नहीं होगी। तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, उस दिन आपको डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा कैसे फॉर्म को भरना है। वीडियो अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो Subscribe जरूर करें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।